अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। गोल्ड का चार्ट है ये, 2022 डॉलर के आसपास चल रहा है। अगेन थोड़ा सा प्रेशर आता हुआ दिख रहा है गोल्ड प्राइसेस में। 2026 तक के लेवल तक जाने की कोशिश करी थी गोल्ड प्राइसेस में, but again lowest point of the day के आसपास गोल्ड प्राइसेस आ गए हैं। गोल्ड को फाइनली लगने लगा है कि इंटरेस्ट रेट जो है थोड़ा लेट कट होना शुरू होंगे और जिस तरीके से इक्विटी मार्केट आप देख सकते हो अगेन लाइफ टाइम हाई की तरफ एस एंड पी जा रहा है। जिस तरीके से इक्विटी मार्केट में तेज़ी आ रही है, bond Yield जो हैं वो तेज़ हो रही हैं बिकॉज इंटरेस्ट रेट का जो कट है वो और थोड़ा दूर हो सकता है। उसकी वजह से गोल्ड में प्रेशर देखने को मिल रहा है। 2022 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। ऑलरेडी वीकली एनालिसिस का वीडियो मैं अपने चैनल पे पोस्ट कर चुका हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद एक बार उस पर नज़र मार लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने। बाकी थोड़ी देर में एमसीएक्स के लेवल्स भी आएंगे Market Commentary में। व्हाट्सएप वाली Market Commentary में ही सिर्फ एमसीएक्स के लेवल्स आते हैं। सिग्नल्स और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी वेबसाइट अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी अवेलेबल है। तो 2022 डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। गोल्ड का भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी पॉजिटिव टेरिटरी में जाने के लिए। पॉजिटिव टेरिटरी में जाने के लिए उसको रेजिस्टेंस ब्रीच करना पड़ेगा। आज का हमारा रेजिस्टेंस है 2032 डॉलर का, सपोर्ट है आज का 2010 डॉलर का, ट्रेंड है आज का वीक। जी हाँ, ट्रेंड वीक जोन में है। जब तक रेजिस्टेंस ब्रीच नहीं होता है गोल्ड प्राइसेस वीक जोन में ही रहेंगे। 2032 के ऊपर 2040 डॉलर तक की उम्मीद कर सकते हैं आप गोल्ड प्राइसेस से। 2010 डॉलर से नीचे जाता है तो 2000 डॉलर की तरफ गोल्ड प्राइसेस जा सकते हैं। फिलहाल गोल्ड वीक जोन में है। सिल्वर पे आते हैं। बिल्कुल गोल्ड से उलट सिल्वर जो है पॉजिटिव जोन में है, 2267 के आसपास चल रही है, almost at the highest point, क्योंकि 2259 का आपको ये हाई दिखने को मिलेगा। अभी फ़िलहाल हाईएस्ट पॉइंट पे चल रही है और गोल्ड लोएस्ट पॉइंट पे चल रहा है। गोल्ड लोएस्ट पॉइंट पे चल रहा है डिस्पाइट dollar index भी लोअर पे है। तो जैसे कि हमने वीकली एनालिसिस में बात की थी, अगर आपने वीकली एनालिसिस देख के आए हो, जिस तरीके से डिस्कनेक्ट और कनेक्ट हो रहा है गोल्ड प्राइसेस, थोड़ा सा कंसर्न की बात है। जब तक ये आंख मिचौली चल रही है तब तक आप सिल्वर पे ज़्यादा ध्यान दें, यही कह सकता हूँ मैं। फिलहाल 2267 के आसपास सिल्वर चल रही है। सिल्वर का आज का रेजिस्टेंस है बाईस डॉलर नब्बे सेंट का।
सपोर्ट है आज का बाईस डॉलर चालीस सेंट का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव ही है, तो रखिएगा ख्याल। आते हैं क्रूड ऑयल पे। क्रूड ऑयल में एक इंटरेस्टिंग चीज़ हो रखी है। क्रूड ऑयल को अगर आप इंट्राडे चार्ट में देखोगे तो पॉजिटिव जोन में आपको दिखाई देगा। वीकली एनालिसिस में इसका ट्रेंड अलग है। वीकली एनालिसिस का वीडियो आपको देखोगे तो समझ में आएगा कि क्रूड ऑयल जो है बिल्कुल एक एज पे काम कर रहा है। पॉजिटिव जोन में बस वीकली एनालिसिस में एंट्री होने ही वाली है, तो एक बार उसमें नज़र मार लीजिएगा आप ज़रूर, अगर आप क्रूड ऑयल में फंसे हुए हो। काफ़ी लोग I am assuming के नेचुरल गैस में भी फंसे हुए होंगे। नेचुरल गैस का चार्ट आपको एक बार दिखा देता हूँ। चार परसेंट डाउन है। अगर आप Market Commentary में हो तो आप ज़रूर नहीं फंसे होगे, बिकॉज Market Commentary में जो हमारी जो वीकनेस चल रही है वो तकरीबन तेईस सौ से चल रही है, तेईस सौ या चौबीस सौ से चल रही है हमारी वीकनेस नेचुरल गैस में, और अभी भी नेचुरल गैस में हमारी वीकनेस बरकरार है। तो अगर आप Market Commentary में हो तो I am very sure कि आप नहीं फंसे होगे, बिकॉज वीक जोन में काफ़ी एक दो हफ्ता हो गया है वीक जोन में चलते हुए Market Commentary को नेचुरल गैस की, तो देयर इज़ दैट. बाकी क्रूड ऑयल छिहत्तर छत्तीस के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं। ध्यान रखिएगा ये इंट्राडे लेवल्स हैं, बाकी कुछ भी चेंज होगा तो मैं आपको Market Commentary के अंदर बता ही दूंगा। पचहत्तर डॉलर का स्टॉप लॉस है, स्टॉप लॉस कह रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, बिल्कुल इरेज कर दीजिए अपने दिमाग से ये लाइन। स्टॉप लॉस है, सपोर्ट है, स्टॉप लॉस नहीं है, सपोर्ट है, स्टॉप लॉस नहीं है, सपोर्ट है। काफ़ी लोग बिटवीन द लाइंस बहुत पढ़ते हैं और फिर ट्रेड कर लेते हैं, तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा ये स्टॉप लॉस नहीं है, सपोर्ट है। रेजिस्टेंस है आज का सतहत्तर साठ का। ट्रेंड इसका इंट्राडे में पॉजिटिव है, ध्यान रखिएगा। पचहत्तर डॉलर के नीचे चौहत्तर डॉलर तक एक बार जा सकता है। सतहत्तर साठ के ऊपर अस्सी डॉलर तक जाने की उम्मीद बढ़ जाएगी, और अस्सी डॉलर के ऊपर तो पता ही आपको क्या होने वाला है। यह है यूरो, फ्राइडे के लेवल्स हैं, ये सात सौ नब्बे का रेजिस्टेंस है हमारा, रेजिस्टेंस ब्रीच हो चुका है। आज का सपोर्ट है सात सौ साठ का, रेजिस्टेंस है आज का आठ सौ पचास का। ट्रेंड हो चुका है इसका पॉजिटिव। डॉलर इंडेक्स की वीकनेस का फ़ायदा सबसे ज़्यादा आपको पता ही है यूरो में होता है। <clears throat> Euro dollar index weak zone में है। बाकी डॉलर इंडेक्स के लेवल्स भी अभी आपको Market Commentary में देखने मिलेंगे इस वीडियो के बाद। ब्रिटिश पाउंड छब्बीस सौ चौंतीस के आसपास चल रहा है।
पॉजिटिव जोन में है ये भी। एक अच्छी वीकनेस दिखाने की कोशिश करी थी इसने जब पच्चीस बहत्तर के आसपास का लो बनाया, बट अनफॉर्चुनेटली ये ज़्यादा टिका नहीं। मुझे उम्मीद थी थोड़ी सी और टिकेगा, बट डॉलर इंडेक्स बहुत ज़्यादा अनप्रडिक्टेबल टाइप हो गया है, तो प्लीज़ डॉलर इंडेक्स पे ध्यान रखें अगर आप फॉरेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हो तो। बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे और बहुत ज़्यादा वाइल्ड मूव्स आ रहे हैं। आज का सपोर्ट है छब्बीस सौ का, आज का रेजिस्टेंस है छब्बीस सौ नब्बे का। ट्रेंड हो चुका है इसका पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब क्रिप्टोस की तरफ, देखते हैं क्रिप्टोस में क्या हाल हो रखा है। अड़तालीस हज़ार डॉलर आ गई है भाई साहब, ये तो बड़ी ही बेरहम है बिटकॉइन, जिसको भी फंसाती है तो हज़ारों डॉलर में जाके फंसाती है। आई होप आप नहीं फंस रहे होगे, बिकॉज बिटकॉइन में हमारा जो ट्रेंड चेंज हुआ था I think forty two thousand dollar से हुआ था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, पिछली videos में आप देख लीजिएगा। अड़तालीस हज़ार डॉलर आ चुका है, अभी भी तेज़ी बरकरार है। स्टॉप लॉस या फिर सपोर्ट बहुत ज़्यादा दूर है, इतने बड़े बड़े मूव्स आते हैं तो बहुत ज़्यादा दूर सपोर्ट होती है। पैंतालीस हज़ार का सपोर्ट है, ये भी मैं बहुत ज़्यादा खींच के आपको सपोर्ट दे रहा हूँ। I am assuming ये थोड़ा सा और ऊपर जाएगा तब पैंतालीस हज़ार पे सपोर्ट है। अगर एक्चुअल सपोर्ट देने पे आऊँगा तो डर जाओगे। रेजिस्टेंस है आज का उनचास हज़ार एक सौ पचास का, ये बिल्कुल करेक्ट है, ये मैंने खींच के नहीं दिया है। उनचास हज़ार एक सौ पचास का रेजिस्टेंस। ट्रेंड पॉजिटिव है और पॉजिटिव रहेगा जब तक सपोर्ट ब्रीच नहीं होता है तब तक। एथेरियम पे आ जाते हैं, पच्चीस सौ डॉलर आ गई है, ये भी पॉजिटिव जोन में है। पच्चीस सौ तीस का रेजिस्टेंस मैंने आपको पिछली बार दिया था, पच्चीस सौ तीस के ऊपर कोई भी कैंडल नहीं बना है। रेजिस्टेंस तो चेंज होगा ही, सपोर्ट भी चेंज होगा। आज का सपोर्ट है आज का चौबीस सौ बीस डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का पच्चीस सौ साठ डॉलर का। ट्रेंड है पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। पेड सिग्नल्स, मार्केट कमेंट्री की सारी जानकारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। डेटा का, ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे आता है, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।